दोस्तों, आज की कहानी का सार यही है कि हमें जीवन में नम्र रहना चाहिए। एक बार एक संत बहुत बूढ़े हो चुके थे, उनका मरने का टाइम आ चुका था। उन्होंने अपने शिष्यों को बुलाया। उनके बुलाने पर सारे शिष्य उनके पास उपदेश सुनने के लिए आ गए, लेकिन संत बाबा ने उपदेश न देते हुए अपना मुंह खोला। वो बोले, देखो इसमें दांत है कि नहीं? सभी शिक्षकों ने उत्तर दिया, नहीं। संत ने फिर मुंह खोला और पूछा, देखो इसमें जीभ है कि नहीं? सभी शिष्यों ने उत्तर दिया, हाँ है। तभी संत बाबा ने कहा कि यह बताओ कि पहले जीभ आई थी, वो बाद तक भी रही, लेकिन दांत बाद में आए थे, वो पहले ही ख़त्म हो गए, ऐसा क्यों? सभी शिष्यों ने बहुत सोचा, लेकिन उसका जवाब नहीं मिला। उन्होंने संत बाबा से कहा कि आप ही बताएं। संत बाबा ने जवाब दिया कि जीभ कोमल होती है, इसलिए वो आखिर तक टिकी रही, लेकिन दांत कड़क होते हैं, इसलिए वो पहले ही उखड़ गए। इसलिए दोस्तों, ज़िंदगी में हमेशा विनम्रता बनाए रखें, एक दूसरे के साथ विनम्रता बनाए रखें, इसी में सबका भला है। दोस्तों, आज की कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। नमस्कार।